महोद है, अभी जो चुना हुए और उसमें दो ऐसे नेरेटिव गढ़े गए, एक नेरेटिव था, बीजेपी सत्ता में आएगी तो सम्मिधान बतने लिए, दूसरा नेरेटिव था, जो दलितों में फैलाया गया, जो मैं खुद दलितूं, कि जब बीजेपी आएगी, तो दलितों का, आदिवासियों का, बैक वर्ट्स का आरक्षन चनली, ये नेरेटिव बने, और बड़ा इसका प्रचार प्रशार हुआ, महोदे ये नेरेटिव, हमारे हाँ तो बनाया ये कांग्रेसी भाईयों ने, बामपंथियों ने, टीमसी ने, लेकिन कहीं नहीं कहीं ये बिदेश से जुड़ा था, डीप स्टेट से, डीप स्टेट वो इंटरनेशनल सक्तियां हैं, जो भारत को प्रकती नहीं देख पाती हैं, और हर तरह से फंडिंग करती हैं, गुमराह करती हैं, और इस तरह उनका एक ही अब्जेक्टिव था, मोदी हटाओ, और उसी में ये मैं सिविल सर्वेंट हुआ, और पाले चार महीन एंडियन फारस सर्विस में, फर्स मार 77 को द्यारा दून फारस अकाडमी में, उस समय चुनाओ के रिजल्ट आ रहे थे, जनता पार्टी जीत रही थी, और हम सब लोग खुशी बना रहे थे, चार महीने बाद मैं सिविल सर आते थे, एक था गोलकनाथ केस, और दूसरा केशवा अनंद भारती केस, यह हम लोगों को उस समय पढ़ाया जाते थे, और क्या था गोलकनाथ केस, संसद ऐसा कोई परिवर्तन संविधान में नहीं कर सकती, जिस्चे यहां के स्टिजन के फंडमेंटल राइट्स कर्टेल ह फंडमेंटल राइट्स पर था, उसके बाद केस वानंद भारती के बहुत तेरा जजजज के बेंच थी, वो हुआ, उन्हों ने कहा, आप संविधान का बेसिक इस्टक्चर नहीं बदल सकती, यह केस वानंद भारती केस था, लेकिन कांग्रेस पार्टी ऐसी पार्टी थी, जो उनके जड़ों में, उनके डिएने में ताना साही थी, और वो चीजें उस समय की प्धानमंत्री वो बरदास नहीं कर पाईं, और इमरिजन्सी हम सब लोगों ने देखा है, जब 25 जून 75 को इमरिजन्सी लागू हुई, उस समय में अलाबाद इन्वस्टी में MSC आवनी थी, अब तो तमाम मेटरियल है, कि उस समय कांग्रेस पार्टी ने धमकाया गया जग महान सक्षिनाजी को, और कहीं से आया उनके पास, कि अगर आपने कोई भीपरी जज्ज्मेंट दिया, तो अपनी पतनी से कह दिजिए, अगला करवा चौत का ब्रत ना रखे, ज पतनी का तीन महिने पहले द्यांत हो गया है, तो यह हल था, उसमें कांग्रेस पार्टी को धमकाया जाता था, महोदे उसके बाद शुरू हुआ, कमिटेड वीरो क्रेशित उन्हों ने बनाई दिया था, लेकिन दूसरा शुरू हुआ, कमिटेड जुडिसरी, वहाँ पर य एक एक जाम्पूल देना चाहूंगा, कि कमिटेड जुडिसरी का यह हाल था, पॉलिटीशियन तो जुडिसरी तो पॉलिटीशियन, वह किस्सा है, जस्टिस बहरूल इसलाम, जस्टिस बहरूल इसलाम था, आसाम के थे, और वह 62 में राजसभा में आये, 68 में दुबारा व साम में चुनाओ भी लड़े, उसके बास राजसभा के मेंबर थे, 72 में उन्हेंनों इस्तीफा दे दिया, और वो हो गए, कांग्रेस पार्टी ने, इंदरा जी ने उनको बना दिया, हाई कोट जज, गौहाटी हाई कोट, सिधे, पॉलिटीशियन से, और गौहाटी हाई को उसके बाद रिटायर होते हैं, उसके बाद वो फिर आ जाते हैं राजसभा में, 72 में फिर इस्तीफा देते हैं, और जब वो हाँ से रिटायर होते हैं, तो नौ महीने बाद रिटायर होने के बाद, उनको सुप्रिम कोट लाया जाता है, सुप्रिम कोट में जज बनते हैं, और एक जगनात मिश्रा जी का बिहार के चीप मिनिस्टर थे, करप्शन के इस था, उसमें उन्होंने उनके फेवर में जज्ज्मेंट दिया, और जज्ज्मेंट देने के बाद फिर इस्तिफा दे दिया, और उसके बाद रासभा गए, तो ये हाल था, जिसको काते थे, कमिट जुडिशरी, तो ये सम्मिधान में जो परिवर्तन किये गे, जुडिशरी में जस्टिस, एन रेक कैसे चीप जस्टिस साब इंडिया बने, ये हम सभी लोगों को मालूम है, तो वहां ये कल्चर चला, जुडिशरी को धमकाने का, कमिटेड जुडिशरी का, उसका नंगा सम्मिधान, सम्मिधान बाबा सहाब ने बनाया, और ये जो ने ने निरेटिव गढ़ा, तो दलितों में जानते थे, इन निरेटिव में, कि दलित जहां सम्मिधान पूरा देश सम्मिधान को कमिटेड है, लेकिन चुकि दलित बाबा सहाब के लिए बड़ा भावनातमक र सम्विधान में जो हालत किया कॉंग्रेस नहीं उसका मैंने एक्जामपुल दे चुका हूं, इमर्जन्सी से बड़ा कलंक कुछ नहीं हो चकता, लोक तंत्र का सबसे बड़ा कलंक सम्विधान पर सबसे बड़ा हमला, जहां लाखों में लोक बंद कर किये गए, और तमाम नेत जैप्रकास नराइन जी, मुलायम सिंग जी, यह सबी लोग जो है, जाजफणना डीज जी, यह बंद हुए, और अभी मुझे एक सीन दिखाई पड़ रहा था बड़ा, कि जहां कांग्रेस सम्विधान लिये हुए, और जूट बोल लही थी, कि सम्विधान, जो है, बीजे कि सम्विधान जोट बोल रहे थे, वही पर पीछे पीछे हमारे समाजबादी पार्टी के भाई लोग भी तक थी लिये खड़े थे, और इनको तो जो इमरजनसी का दिन था 25 जून, उसको तो जो समाजबादी, बड़े-बड़े समाजबादी ने यातनाय जहला, इनको तो जो कहा गया जो दलितों को ब्रामित करने का वो था कि आरक्षण छीना जा रहा है। आरक्षण बाबा साब सम्मिधान दिरमाता खुद दलित थे उन्होंने दलित की वेदना जेली थी और उसके बाद सम्मिधान बना। 61 में नियरु जी ने एक पत्र लिखा सभी मुखमंत्रियों को कि मुझे आरक्षण पसंद नहीं है। उसमें आरक्षण केवल अनुसूचित जाति अनुसूचित जन जातिका था। इसी सवाब में पदानमंत्री जी ने ये चीज कहा था और उसके बाद उन लोगों ने भाई लोगों ने क्या किया। कि उनका जवाला नेरु जी को तो हटा दिया। कि जवाला नेरु जी ने कहा था। मोदी जी को आरक्षण पसंद रही है। वो पार्ट उसको मीडिया पकाट करके खूब चलाया गया। और दलितों में कि देखे मोदी जी का रहे हैं को आरक्षण पसंद रही है। दूसरा मोदे कहना चाता हूँ चुके मैं सीधे उसे जुड़ा रहा। अलिगड मुस्लिम इन्वस्टी अलिगड मुस्लिम इन्वस्टी बनी 1920 में बाई एक्ट आप बिटिस पर्लेमेंट। उसके पहले 1916 में बनारस हिंदू भी स्विध्याले बना वो भी एक्ट पास बाई बिटिस पर्लेमेंट। बनारस हिंदु इन्वस्टी आरक्षण देती है पहले दरितों आदवासियों को अब तो गरीब सबनों को भी और ओवी सी को लेकिन वही अलीगर्ण मुस्लिम इन्वस्टी लोगों बड़ी बरांती है कि साथ यह मानाइटी इन्वस्टी से नाट इन्वस्टी इस ने पैसा दिया राजा बिजया नगर महराजा पट्याला महराजा भी दर्भंगा इन तमाम हिंदू नवावों ने भी राजाओं ने भी पैसा दिया और अलीगर्ण मुस्लिम इन्वस्टी जनाटे माइनार्टी इन्वस्टी इसको जब डिबेट हुआ समिधान सवा में प कि दिया और वह एक क्योल कांग्रेस की दादागिरी थी कि सब कुछ होने के बाद यह नहीं दिया गया शिक्स्टी सेबन में एक बड़ा फेमस केच है महम्मद बासा वर्शन यूनिया उसमें साथ जजेज की सुप्रीम कोड बेंच ने कहा था कि आप जाती के नाम पर धर् आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते आपको देना पड़ेगा लेकिन 67 के मुहम्मद बासा और शिजूनिया इंडिया सुप्रीम कोड के बेंच के बावजूद भी रिजर्वेशन नहीं दिया गया कांग्रेस की दादागिरी उसके बाद इमर्जंसी लगी इमर्जंसी के सभडिये कर दिबाद यट्टी में कांगरेस पुर पावर में आती है अपनी तुष्टी काण के नीद के थाथ इनों न कहा कि हम अलीगर मुस्लीमिंरिस्टी को इस तरह से एक तरप जहां बार थी जंताNew탁 classical government को सुनेश्चित करती है, OBC कमिशन को समभादानी दरजा देती है, वहीं पर एक पार्टी कानून बना करके दलितों का OBC का सबका अरक्षण शिनती है, जो कांग्रेस ने किया 1991 में अलिगण मुस्कीम उवस्टी आएक्ट में परिवर्तन करके, वो मामलालाबाद हाई कोट में गया, 2005 में जस्टिस अरुंटंडन ने जजज्मेंट दिया, कि ये जो किया गया है, ये सुप्रीम कोट के जज्मेंट का उलंगन है, और आपको रिजर्वेशन देना पड़ जज्मेंट दिया, कि ये जज्मेंट अच्छा है, लेकिन जस्टिस अरुंटंडन को, जो कांग्रेस ने कन्फ्यूजन क्रियेट किया, एक्टी वन में, परिवर्तन करके, उसको क्वैस कर देना चाहिए, ये क्वैस हो गया, और आज वो सुप्रीम कोट में है, सुप्रीम क अरुक्षन ना मिले अलिगण में, वो हैं कांग्रेस के लोग जुड़े हुए, ये नहीं चाहते, तो एक तरफ ये बात करते हैं, कि हम दलितों के हिसायती हैं, बैकवर्ट के हितासी हैं, और एक तरफ कानून बनाकर ये अरुक्षन चिते हैं, मोदे, दलितों को बहुत भ अधनियम, उसमें सबसे ज़्यादा अगर लाभानवित हुए हैं, तो येसी और एस्टी लाभानवित हुए हैं, अभी उनको जो है, नागरिक्ता मिलना सुरू हो गया है, इसमें सबसे ज़्यादा ओथे नमोशुद्र और मतुआ, जो बंगला देश से भगाये गए थे, जोगनात मंडल जी के कारण जो रुख गए थे, दलित नेता जो पाकिस्तान के फर्स ला मिनिस्टर बने, लेवर मिनिस्टर बने, और उन्होंने आज येक राजनीच चलती है, भीम मीम की, और कहा जाता, अगर दलित मुसलिम मिल जाएं, तो इस देश पर राज करेंगे, अरे हम तो सब का साथ, सब का विकास, सब का प्रियास, उसकी बात करते हैं, हमारे लिए हिंदु, मुसल्मान, सिक, इसाई, हम सब भारती हैं, लेकिन ये जो राजनीच चली, उसी में मंडल जी बड़े बिद्वान थे, बाबा साहब के बाद हो भी, और वो कंबाइड मंग भारत के ला मिनिस्टर थे, उन्होंने बाबा साब के बात नहीं मानी, उन्हों कहा बाबा साब, हमारे दलित, इसलामी कंट्री में बहुत अच्छे रहेंगे, और वो पाकिस्तान का अफ्टन दिया, वहां के लान लेवर मिनिस्टर बने, लेकिन जो हाल उनकी वजा से पाक साल में भागाए, जब वो भागाए तो दलितों में भगदर मची, उनको बसाया गया आसाम में, बंगाल में, और उत्तर प्रदेश में भी में जिले का एस्पी था, 86-88 में गया तो उनके बीच में भी, और वो था पिलीभीत, अकेले पिलीभीत में इस समें, धाई लाख दलित बंगाली हैं, नमो सुद्रेन मत वा, उनको बसाया गया, कांग्रेस ने कभी उनको नागरिक्ता देने की नहीं सोची, और उनको अगर नागरिक्ता दिया है, तो दिया है नहरूजी, जी तो बिरोत करते थे, माननी नेरेंदर मोधी, माननी अमिस साजी ने, जो C.A. तो C.A. में उनको आज नागरिक्ता मिली, आज वो भारत के नागरिक हैं, और उसका विरोत कुन कर रहा था C.A. कांग्रेस, यहीं आपके दिल्ली में महीनों चला, लखनाओं में घंटा घर पर चला, कांग्रेस के लोग घाजरी देते थे, और अर्बिन केजरिवाल जी त उनका सप्रायूजी थी था, तो वहाँ बिरोध होता था C.A. का, अरे C.A. का बिरोध, जो टोटल नागरिक्ता मिली है, जो अफकानिस्तान, पाकिस्तान और बंगला देश से भगाए गए, हिंदूर्सी किसाई और जैन सब, उसमें जो नागरिक्ता मिली है, सत्तर से पच 70% दलित हैं, अनसूचित जार्जन जात के हैं, इसलिए इन बिरोधी पार्टियों के कहनिया का हक नहीं है, यह अनसूचित जात, S.T.S.T. O.V.C. के हितैसी हैं, मौदया, तो यह जो है, बिरोध किसका कर रहे थे, दलित का, आदिवासी का, बैकवर्ड का, और यहां क्या बोलते थे, आरक्षन छिन लेंगे, तो यह जो नेरेटिम इन्हों ने गढ़ा, वो इतना भ्रमित किया गया, लेकिन एक काट की हंडी एक बार चड़ती है, मौदया, यह काट की हंडी दोबारा नहीं चड़ने वाली, जैसे हमारे कई मित्रों ने कहा, इन्होंने प्रिंट पेपर दसकत करके उस पर माननी राजू, राहूल गांधी जी का है, दसकत माननी खड़के जी का है, और कहा कि जैसे हमारी सरकार आ रही है, पाली जुलाई से साड़े आठ अजार और एक साल में एक लाख, और आज वो उस पर उनों ने दिया कि आईएगा, और आज कांग् आप हमेशा नहीं बना सकते, इस देश की जनता जागरूख है, अगर इमर्जंसी को तार-तार करकर कर दिया, हमारी लोकतंत्र वो जड़ से जुड़ी है, वो कायम है, आप कुछ नहीं कर पाये, और उसके बाद आज भी वो मौझूद, लेकिन इन कांग्रेसियों को करनिया राश्पती जी ने और एक चीज़ ब्राद टच किया है, और वो है क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, आई पीसी, इंडियन पेनल कोर्ड बना था, एटीन सिक्स्टी में, कब बना था, जब अठारह सो सत्तावन में, फर्स्ट वार आफ इंडिपंजन्स हुआ, अंग्रे जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम आप बना, और मेरा भी थोड़ा यह उगदान है, क्योंकि मैं चेर्मेन रहा उसका, परलेमेंट स्टेंडिंग कमिटी यान होम अफेर मेरे कमिटी से भी हो गुजरा है, अंग्रेजों ने मनाया था दंड देनेट लिए, भारती दंड संगि संगिता, लेकिन भारती जनता पारिटी कि उसमें जो भना, आयक्ट पास हुआ, जो पहली जुलाई से लागू होना जाए, मुझे बड़ा गर्म मर्शूस हो रहा है, क्योंकि मैंने विसमें काम की किया है, और उसमें रखा गया है भारती न्याय संगिता, हम दंड नहीं, न्याय दे रहे, CRPC जो थी उसका नाम रखा गया, भारती नागरिक सुरक्षा संगिता, हमरे कई कांगरेसें मित्र काते थे, भारती नागरिक सुरक्षा, नागरिक सुरक्षा means civil defense, हमका नई जनाब civil defense नहीं, 1952 में हमारा समिधान लागू हो गया, 1950 में, समिधान लागू हो वो भारती नागरिक्तों को मिल जाने चाहिए था, इसलिए जो criminal justice system अंगरेजों का दिया हुआ था, कांगरेज तो जब आजादी आये देश में, देश गणतंत्र बना, तो उसके पहले उनको इसको बदल देना चाहिए, लेकिन ये तो लोग खुद अंगरेजी मान सिकता क खूआजों का फूए है, ऑ वही कीज सुएकार करते हैं, कि आज वही कानून बना रहे जो अंगरेजों को बनाए हुआ था, तो इन्होंने इसका हमेशा कोसिस किया, कि यह नहो तो कहते हैं हमें काय छाब आजी, ये है यशंकि सम्विधान हमारा लागू हुआ तो ये जो कि नागरिग सुरक्षा संगीता जो CRPC का अब नया नाम है वो है सम्मिधान प्रदत अधिकार जो देश वासियों को उनको देने का है तीसरा है साक्ष अधिनियम अब इसमें अधिनियम में मैं बताना चाहता हूं कि अंग्रेजों के लिए इंपोर्टन था पैसा देश को मतलम नहीं था जलिया वाला बाग हो तमाम इंसिडेंट और किस तरह से व्याहार करते थे मसूरिम जाईए तो हम तो वहां के ट्रेंड हैं डाक सेंड इंडियन्स आड नाट एलाउट को मान सिकता है उनकी थी और इसके लिए जोना आयक बनाया उस आयक में उनको दो सबसे बड़ा जुर्म होता है मानोबध हत्या मुर्डर और दूसरा होता है बहनों के साथ महिलाओं के साथ बलाबकार लेकिन बलाबकार कहां रखा उन्होंने सेक्शन 376 इंडियन पेनल कोड 376 नंबर उनकी वह प्रास्मिक्ता नहीं थी और मुर्डर कहां रखा 302 लेकिन अब जुबन नया भारती नय संगिता बना है मौदया पहला चेप्टर है अफेंसे जगेंस ओमन एंड चिड इसमें जो बलाबकार की सजा दी गई है अगर नावालिक बच्ची है बारा साल से कम है और गैंग रेफ होता है तो सजा है 85 की सजा बलाबकार में आजन्म कारवास की स साल तो यह सरकार जो कहती है हम महिलाओं की सुरक्षा करेंगे महिलाओं का अधिकार देंगे और हमने नारी सक्थ बंदन अध्रीय में पास किया है उस पर खरी उतरती है और जो नया रहा है वाली जुलाई से उसमें महिलाओं के लिए पारा चेप्टर है वा, Offences Against Women and Children, उसके बाद है, Offences Against Human Body, जिसमें मॉर्डर है, उससे जितने रिलेटेड है, इसलिए, जो एक्ट बने हुए हैं, इसमें हम लोगों ने एक एक किया है, इस नए एक्ट में, कि हमने न्याय देने का कहा है, दंड देने का नहीं, अब इसके बाद, कई चीजें नहीं एक था, अर्गनाइज क्राइम, बड़े-बड़े माफिया बने, बांबेक हमारे मुर्डी द्योडा जी बोल रहे थे, आतंगवाद था, और वहां कौन-कौन अंडर वर्ल चलता था, उसमें के, पुर्य देश में था, अंग्रेजों के जवाने नहीं था, तो उसके बाद जो अर्गनाइज क्राइम के खिलाफ आयक्ट बनना चाहिए था, फुर नहीं था, उत्तर प्रदेश का मैं रहने वाला हूं, पुलिस अधिकारी रहा हूं, डीजीप रहा हूं, और उत्तर प्रदेश में गैंग्स्टर पर कारवाई हुई, हजारो करोड की संपत्मियां ज जोड़ा गया है, जिससे पुरे देश में यह जो अर्गनाइज क्राइम है, उसको उसी तरह से जड़ से खतम कर दिया जाए, जिस तरह से उत्तर प्रदेश में हुआ है, और आज उत्तर प्रदेश का जो माफियां पर कारवाई है, वो कोल हमारे देश में नहीं, हमारे प् पॉड़ाजी कर बिता रहे थे बांबी में रोज विस्पोट होते थे उन्हों 26 एक हमारे मेंबर है रास सवा में भी दिखाई नी पड़ रहे हैं लेकिन उनको जरूरूर मालूम है कि जब 26.11 हुआ तो कहा गया ये तो पाकिस्तानियों का हाथ नहीं है ये तो RSS का हाथ है और इंडियन मुजाहिदीन जो नाम है ये है बजरंग दल का कोड नेम है और वहाँ पर एक किताब लिखाई गई 26.11 RSS की साजिस इसके लवाँ एक वहाँ डिटाइड आईजी जनाव थे उन्होंने भी लिखा और वो रासवासांसत कांग्रेस के हैं एक प्रदेश के मुखमंत्री राचुके हैं उन्होंने बंबई जाकर के उसका अनावरण किया दिल्ली में भीमुचन किया दिल्ली में व का तो लालु यादो जी ने परिदर से ही बदल दिया 2005 में वहाँ चुना होने वाला था 2004 में रेल मंत्री बने रेलवे मिनिस्ट्री को अधिकार नहीं होता कोई जूडिशल कमिशन बनाया और उन्होंने कहा बनर जी जी ने इसी रेल भावन में किस कमरें में लिखा जाता टाइपिस्ट होने मैं भी 5 जाल रहा हूं, 7 साल रेल रेलवे में पर चीप सेव ड़ी कमिशनर रहा हूं और वहाँ पर वो दस्कत करते थे बंदर जी साहब अनुड़ प्लीज कंक्लूड प्लीज का गया यह तो आतंग बाद था ही नहीं यह तो कोई बाहर से अठाय नहीं यह एक्सिडेंट था और उन्होंने एक वो बुलाया प्रेस कांफरेंस बाबा लोग थे चले आ रहे थे जुद्या दर्शन के बाद चिलम पी रहे थे और आग लग गई हुआ परदेश बदल दिया आमदाबाद हाई को सलाम करता हूं इन्होंने जे रिपोर्ट बनाये लोट ने खतम कर दिया उसमें 11 लोगों को फासी और 21 को आजम करवास हुआ तो आज को पुरे देश में सही आतकबाद नहीं है आज जीरो टॉलरेंस की नीती है हमारी नीती है इक्षा सक्ती है और जब यह सांति व्योस्था नहीं रहती तो डवलप्मेंट नहीं होता चू में मोदी जी का जो विक्तित भारत है हम बनेंगे और हंडेट पर्षंट बनेंगे जिसका एक मूल आधार होता है कानून व्योस्था स्वांति व्योस्था आतंगबाद अपराद के पर जीरो टान्रेंस इसके लिए मैं इस अब्दों के साथ मानिया राजपती जी को उनके वाशन पर में बहुत बहुत उनको धनवाद देता हूँ जय हिन जय बाद